ओम नमो भगवते वासुदेवाय। नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ ऋचा सिन्हा और मेरे चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं परिवर्तनी एकादशी से संबंधित। भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि को परिवर्तनी एकादशी का व्रत किया जाता है। वैसे तो साल में 24 एकादशियाँ आती हैं, प्रत्येक एकादशी अपने आप में ही अत्यंत महत्वपूर्ण होती है, परंतु उन सभी में कुछ एकादशी के व्रत ऐसे होते हैं जिनका विशेष महत्व होता है और उन्हीं में से एक एकादशी है परिवर्तनी एकादशी। परिवर्तनी एकादशी को पार्श्व एकादशी, वामन एकादशी, जय झूलनी एकादशी, ढोल ग्यारस, जयंती एकादशी, पद्म एकादशी आदि नामों से जाना जाता है। ऐसी मान्यता है कि इस एकादशी व्रत को करने से मनुष्य को वाजपेयी यज्ञ के समान पुण्य फल की प्राप्ति होती है। साथ ही साधक को पूर्व जन्म से लेकर के वर्तमान समय तक किए गए जाने अनजाने पापों से मुक्ति मिलती है एवं मोक्ष की प्राप्ति होती है। स्कंद पुराण के वैष्णव खंड में परिवर्तनी एकादशी के महात्म्य का विस्तार पूर्वक वर्णन मिलता है। परिवर्तनी एकादशी को कई नामों से जाना जाता है। इसे जय झूलनी एकादशी भी कहते हैं, क्योंकि ऐसी मान्यता है कि कान्हा जी के जन्म के बाद इसी दिन यशोदा मैया ने उनका जल पूजन किया था। इसे ढोल ग्यारस के नाम से भी जाना जाता है। वहीं भगवान विष्णु चतुर्मास के दौरान चार महीनों तक जब पाताल लोक में योग निंद्रा में रहते हैं तो परिवर्तनी एकादशी के दिन अर्थात भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि को करवट बदलते हैं, जिस कारण इसे परिवर्तनी एकादशी कहते हैं। इसी दिन भगवान विष्णु जी के वामन अवतार की पूजा का भी विधान बताया गया है। साथ ही इस एकादशी को पद्मा एकादशी के नाम से भी जाना जाता है। ऐसी मान्यता है कि इस दिन भगवान विष्णु के वामन अवतार और माँ लक्ष्मी की विधिवत पूजा अर्चना करने से मनुष्य को धन, सुख, समृद्धि एवं ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है। मनुष्य के शोक और दुखों का नाश होता है। और दोस्तों, इस वर्ष अर्थात 2022 में पद्मा एकादशी का व्रत दो दिन किया जाएगा, 6 सितंबर मंगलवार के दिन और दूसरा 7 सितंबर बुधवार के दिन। जो गृहस्थ लोग हैं वो एकादशी का व्रत 6 सितंबर मंगलवार के दिन ही करेंगे। एकादशी तिथि प्रारंभ होगी 6 सितंबर को सुबह के पाँच बज के चौवन मिनट से और एकादशी तिथि का समापन होगा 7 सितंबर को सुबह के तीन बज के चार मिनट पर। और जो लोग 6 सितंबर को एकादशी का व्रत करेंगे वो व्रत का पारण करेंगे 7 सितंबर बुधवार के दिन और पारण का शुभ समय है सुबह आठ बज के उन्नीस मिनट से सुबह के आठ बज के तैंतीस मिनट तक। और इस दिन जो है हरिवासर समाप्त होगा सुबह आठ बज के उन्नीस मिनट पर। साथ ही दोस्तों, जो लोग वैष्णव संप्रदाय के हैं या इस्कॉन को मानते हैं वो परिवर्तनी एकादशी का व्रत करेंगे 7 सितंबर बुधवार के दिन और व्रत का पारण करेंगे 8 सितंबर को और पारण का शुभ मुहूर्त होगा सुबह छह बज के दो मिनट से सुबह के आठ बज के तैंतीस मिनट तक। इस दिन द्वादशी तिथि सूर्योदय से पहले ही समाप्त हो जाएगी। साथ ही दोस्तों, इस बार परिवर्तनी एकादशी के अवसर पर चार चार शुभ संजोग का निर्माण हो रहा है, जो कि इस एकादशी के महत्व को और अधिक बढ़ा देगा।
इस बार परिवर्तनी एकादशी पर आयुष्मान योग का निर्माण हो रहा है, जो कि 5 सितंबर को सुबह के ग्यारह बज के अट्ठाईस मिनट से प्रारंभ होगा और इसका समापन होगा 6 सितंबर को सुबह के आठ बज के सोलह मिनट पर। साथ ही इस दिन सौभाग्य योग भी बन रहा है, जो कि 6 सितंबर को सुबह आठ बज के सोलह मिनट से प्रारंभ होगा और 7 सितंबर के सुबह के चार बज के पचास मिनट पर समाप्त होगा। और इस दिन रवि योग का भी निर्माण हो रहा है, जो कि 6 सितंबर को सुबह के छः बज के आठ मिनट से शुरू होगा और शाम के छः बज के नौ मिनट पे समाप्त होगा। साथ ही इस दिन त्रिपुष्कर योग का निर्माण भी हो रहा है, जो कि प्रारंभ होगा 7 सितंबर को सुबह के तीन बज के चार मिनट से और इसका समापन होगा 7 सितंबर को सुबह के छः बज के नौ मिनट पर। तो इस प्रकार से इस बार की एकादशी पर चार चार शुभ संजोग का निर्माण हो रहा है, जिस वजह से इस बार की एकादशी अत्यंत खास होने वाली है। तो दोस्तों, इस बार की एकादशी तिथि को आप हाथ से न जाने दें। अगर भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्ति चाहते हैं, मन में कोई मनोकामना है या घर में धन सुख समृद्धि की वृद्धि चाहते हैं, तो इस बार की एकादशी तिथि पर विधिवत भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी की पूजा अर्चना करें। अगर संभव हो तो व्रत करें, साथ ही छोटे-छोटे उपायों को भी जरूर अपनाएं। तो दोस्तों, मेरे चैनल पे एकादशी व्रत से संबंधित कई वीडियोस अपलोडेड हैं, जिसमें मैंने एकादशी व्रत की जानकारी विस्तार पूर्वक दी है। आपको पूजा किस प्रकार से करना चाहिए, व्रत के क्या नियम है, पारण आपको कैसे करना चाहिए या एकादशी व्रत के दिन किए जाने वाले कुछ विशेष उपायों के बारे में भी बताया है। तो उन सभी का लिंक मैं वीडियो के अंत में दे दूंगी, आप चाहें तो देख सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको शॉर्ट में बता देती हूँ कि एकादशी व्रत में नियमों का पालन हमेशा दशमी तिथि से अर्थात व्रत के एक दिन पहले से प्रारंभ हो जाता है। दशमी तिथि को आपको सर धो के नहा लेना है। दशमी तिथि से ही आपको शुद्ध सात्विक भोजन करना है। इस दिन आपको ब्रह्मचर्य का पालन करना है। साथ ही इसी दिन आपको तुलसी पत्र तोड़ के रख लेना है। दशमी तिथि को शाम को भोजन कर लें। इस दिन रात में भोजन ना करें। रात में सोने से पहले अच्छी प्रकार से ब्रश या दातून कर लें। साथ ही सोने से पूर्व जो है भगवान विष्णु का ध्यान करते हुए उन्हें नमन करते हुए सोएं। अब जिस दिन एकादशी तिथि है उस दिन सुबह सवेरे जल्दी उठ के स्नान आदि नित्यक्रम से निवृत्त होके सर्वप्रथम भगवान सूर्य नारायण को जल दें। इसके बाद आप भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी की विधिवत पूजा अर्चना करें। सर्वप्रथम पंचामृत से स्नान कराएं, फिर शुद्ध जल से स्नान कराएं। भगवान विष्णु को पीले रंग के वस्त्र समर्पित करें, पीले चंदन लगाएं, पुष्प और पुष्पमाला समर्पित करें। इसके बाद भगवान को भोग लगाएं, ऋतुफल समर्पित करें, तुलसी पत्र समर्पित करें, पान सुपारी इलायची समर्पित करें और इसके बाद जो है एकादशी व्रत करने का संकल्प लें। भगवान से प्रार्थना करें कि आप परिवर्तनी एकादशी का व्रत करने जा रहे हैं, भगवान आपको शक्ति दे, व्रत का शुभ फल प्राप्त हो, ऐसी आप पे भगवान कृपा करें। और इसके बाद जो है आप भगवान विष्णु के मंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय का इस दिन यथाशक्ति जाप करें, गीता का पाठ करें, नारायण कवच आदि का इस दिन आप पाठ कर सकते हैं। माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्ति हेतु श्री सूक्त का पाठ या माँ लक्ष्मी के मंत्रों का जप करें और इसके बाद जो है आरती करें भगवान की। उसके बाद सारे दिन जो है भगवान का नाम लेते रहें। कई लोग इस व्रत को निर्जला भी करते हैं, परंतु आप अपनी शक्ति अनुसार करें। आप अगर फलाहार करते हुए इस व्रत को करना चाहते हैं तो आप फलाहार करते हुए इस व्रत को कर सकते हैं। अब शाम के समय प्रदोष काल में आपको पुनः भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी की विधिवत पूजा अर्चना करनी चाहिए। भगवान को भोग समर्पित करें, मंत्रों का जप करें, भजन कीर्तन करें और भगवान की आरती करें। इस व्रत में रात्रि जागरण का भी अत्यधिक महत्व होता है, तो अगर संभव हो तो रात्रि जागरण भी अवश्य करें। अब व्रत के अगले दिन इस व्रत का पारण किया जाता है। तो दोस्तों, पारण के भी कुछ विशेष नियम बताए गए हैं। अगर आप पारण की संपूर्ण विधि विस्तार पूर्वक जानना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे वीडियो अपलोडेड है, लिंक मैं आपको वीडियो के लास्ट में दे दूंगी, आप चाहें तो देख सकते हैं। एकादशी व्रत का पारण हमेशा हरिवासर समाप्त होने के बाद ही करना चाहिए। तो इस वीडियो में मैंने आपको पारण का शुभ मुहूर्त बताया है, तो उसी समय आपको पारण करना है। सुबह में पारण के समय पुनः भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी की विधिवत पूजा अर्चना करें, भगवान को प्रसाद समर्पित करें, भगवान विष्णु एवं माता लक्ष्मी की आरती करें। एकादशी व्रत में दान का भी अत्यधिक महत्व होता है, तो अपनी शक्ति अनुसार आप अनाज, फल, सब्जियां, कपड़े या कुछ नहीं तो दक्षिणा ही किसी ज़रूरतमंद को, किसी गरीब को दान करें। इस प्रकार से विधि पूर्वक परिवर्तिनी एकादशी का व्रत करने से मनुष्य को सभी पापों से मुक्ति मिलती है और भगवान विष्णु एवं माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होती है। उम्मीद है आपको मेरा आज का वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, परिवारजनों के साथ, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए और अपना बहुत बहुत ध्यान रखिए। जय माता दी।